हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम shubham pandey है। आ, हम लोग एनर्जी conservation का चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ रहे हैं। चैप्टर नंबर सिक्स में पिछले लेक्चर्स में हम लोग ने स्टडी किया था विशेष ऊष्मा के बारे में। आज हम लोग जो है पढ़ने जा रहे हैं गैसों की विशेष ऊष्मा के बारे में। तो गैसों की विशेष ऊष्माएँ जो हैं दो तरीके की होती हैं, स्थिर दाब पर गैस की विशेष ऊष्मा और स्थिर आयतन पर गैस की विशेष ऊष्मा। ठीक है, तो स्थिर दाब पर विशेष ऊष्मा देखते हैं बेटा। स्थिर दाब पर किसी गैस की विशेष ऊष्मा, देखो स्थिर दाब पर किसी गैस के एक ग्राम द्रव्यमान के ताप में एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को गैस की स्थिर दाब पर विशेष ऊष्मा कहते हैं। इसे Cp से व्यक्त करते हैं। ये तो डेफिनेशन हो गया, जो विशेष ऊष्मा की डेफिनेशन है वही रहेगी, लेकिन स्थिर दाब लग गया तो बस उस, उसमें लगा दो क्या स्थिर दाब। अब इसका मतलब क्या है, मान लो किसी सिलेंडर में मैं गैस भरा हुआ हूँ, ठीक, गैस जब भर दिया तो क्या होगा, उस गैस को भरने के बाद उसका क्या होगा, उसका, उसका जो है अंदर का दाब कुछ होगा कि नहीं होगा, कुछ तो दाब होगा, होगा। अब उस गैस को नॉर्मली रख दिए तो गैस को नॉर्मली रखोगे तो उसके साथ क्या होगा, जो रूम टेम्परेचर है वही टेम्परेचर उसका भी होगा। चलो अच्छी बात है। अब स्थिर दाब की बात मैं कर रहा हूँ, उसका मतलब क्या है, देखो बेसिकली हम सभी लोग ये जानते हैं कि किसी भी गैस को अगर हीट करोगे, मतलब एकदम कन्फाइंड सिलेंडर में भर के हीट कर रहे हो, तो गैस में हीट जाएगी और उसके मॉलिक्यूल इधर उधर बहुत तेज़ी से भागने लगेंगे और उसका दाब तो बढ़ना ही बढ़ना है। दाब कब बढ़ेगा, जब उसके वॉल्यूम को आप फिक्स कर दोगे। जब किसी गैस के वॉल्यूम को आप फिक्स करोगे और उसको हीट एनर्जी दोगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, लेकिन टेम्परेचर बढ़ने के साथ उसका प्रेशर भी बढ़ता है। लेकिन हमने अभी स्थिर दाब पर गैस की विशेष ऊष्मा में ये पढ़ा है कि उस गैस का जो दाब है वो बदलना नहीं चाहिए, वो दाब स्थिर होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। उस कंडीशन में उस गैस के एक ग्राम द्रव्यमान का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जो आवश्यक ऊष्मा की मा-, मात्रा है उसे उस गैस के लिए स्थिर दाब पर विशेष ऊष्मा बोलेंगे। अब देखो मैं एक सिस्टम लाता हूँ, ये जो फिगर दिख रहा है इसमें क्या है, इसमें सबसे मज़े की बात यह है कि ये सिस्टम लगा दिए हैं, इसमें एक पिस्टन सिस्टम, ये पिस्टन है ऊपर लगा हुआ और नीचे सिलेंडर है, इनक्लोज सिलेंडर, ठीक। यहाँ से हीट हम लोग, यहाँ से हीट हम लोग दे सकते हैं, समझ में आया। और इसमें जैसा हम चाहें वैसा कर सकते हैं। देखो स्थिर दाब की अगर बात कर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये करेंगे कि इसके अंदर जो है, अ, गैस भरा हुआ है, ओके, यहाँ से हीट दे रहे हैं, हीट दे रहे हैं, चलो ठीक है। पिस्टन को हम मूवेबल लगाएंगे, मूवेबल मतलब ऊपर नीचे ये आ जा सके, ठीक है। और पिस्टन को इस तरीके से सेट किया हुआ है कि गैस अगर हीट पाता है, हीट पाके अगर प्रेशर उसका बढ़ता है तो उस प्रेशर को मेंटेन करने के लिए चूँकि कांस्टेंट रहे, ये पिस्टन भी ऊपर नीचे मूव कर सकता है। मतलब चूँकि गैस को हीट दिए, हीट का प्रेशर बढ़े, बढ़, बढ़, इसका नेचर होगा ना कि प्रेशर बढ़ाए। जब इस गैस का नेचर होगा प्रेशर बढ़ाए, लेकिन प्रेशर हमारा बढ़ना नहीं चाहिए, तो पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करके उस प्रेशर को मेंटेन करेगा। अगर हीट देने से पहले, अगर हीट देने से पहले इस गैस का प्रेशर दस पास्कल है, तो हीट देने के बाद भी 10 पास्कल होना चाहिए स्थिर दाब पर, तो ये पिस्टन ऊपर उठ जाएगा और 10 पास्कल मेंटेन कर देगा हीट देने के बाद भी। ये सिस्टम इसलिए मैंने बनाया। तो अब क्या करेंगे, इसमें गैस भर दिया मैंने, गैस भरने के बाद इसको हीट यहाँ से प्रोवाइड किया, ठीक है, हीट प्रोवाइड किया। हीट प्रोवाइड करने के बाद मैंने देखा कि इसका दाब, इसकी टेंडेंसी हो रही है गैस की टेंडेंसी कि इसका दाब बढ़ाए, लेकिन इस दाब ना बढ़ने पाए इसके लिए पिस्टन लगाया। और पिस्टन क्या करेगा, पिस्टन यहाँ से ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा। जब पिस्टन ऊपर की तरफ बेटा मूव करेगा तो इसका दाब क्या हो गया, स्थिर हो गया। अब इसको जो ऊष्मा की मात्रा चाहिए इसका तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, उसी को क्या बोलेंगे हम लोग, इस गैस के लिए स्थिर दाब पर विशेष ऊष्मा। अभी समझ लो कॉन्सेप्ट क्या है, स्थिर दाब पे समझ में आया आपको। अब स्थिर आयतन पे देखो, स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा, तो ये क्या है देखो, स्थिर आयतन पर किसी गैस के एक ग्राम द्रव्यमान, किसी गैस के एक ग्राम द्रव्यमान के ताप में एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को गैस की स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है, समझ में से आ रहा होगा। ठीक है, तो मतलब अब स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा क्या है, अब करेंगे हम लोग कि उसका आयतन देखो, स्थिर दाब पे जब था तो दाब को कांस्टेंट रखने के लिए, दाब को स्थिर रखने के लिए हमें क्या करना पड़ता था, पिस्टन को ऊपर नीचे ले जाना पड़ता था, ले जाना पड़ता था कि नहीं, इस पिस्टन को ऊपर ले जाते थे तभी तो जाके जो दाब था वो स्थिर होता था। तो उससे प्रॉब्लम ये होती थी कि जो आयतन है, पहले क्या है, पहले मान लो इतने में गैस है, हीट दे रहे हैं, बढ़ रहा है, तो इसका आयतन और बढ़ गया, यहाँ पे बढ़ाना पड़ा हमें दाब को मेंटेन करने के लिए। लेकिन अब क्या करना है, अब स्थिर आयतन पे करना है। अब हम इससे मतलब नहीं है कि दाब बढ़ रहा है घट रहा है, अब केवल आयतन को मेंटेन करना है कि भाई आयतन जितना है उतना ही रहेगा। मतलब गैस अगर इतने में है पहले से, तो अब, अब गैस कितने में होगा, इतने में ही रहेगा। हीट देने के बाद भले ही प्रेशर बढ़े या घटे, हम इसको पिस्टन को ऊपर नीचे नहीं ले जाएँगे। तो होगा क्या, मान लो इसमें गैस मैंने भर दिया, सेम गैस, और यहाँ पिस्टन लगा के यहाँ पे क्या कर दिया, लॉक कर दिया, ये पिस्टन मूव नहीं करेगा, क्योंकि अगर मूव करेगा तो स्थिर आयतन नहीं रहेगा ना, वो ऊपर नीचे हो जाएगा तो आयतन वैरी कर जाएगा। और इतना तो पता है कि हीट देने के बाद उसका प्रेशर बढ़ेगा, और इसको मूवेबल लगाएँगे तो ये मूव करके बढ़ जाएगा, और क्या होगा, आयतन वेरी कर जाएगा, बदल जाएगा, प्रेशर क्या होगा, कांस्टेंट हो जाएगा। लेकिन प्रेशर कांस्टेंट वाली कंडीशन नहीं लेनी है, इसलिए इसको क्या कर देंगे हम लोग यहाँ पे फिक्स। अब इसको जब हीट दोगे यहाँ से, हीट देने के बाद क्या होगा, इसके अंदर एनर्जी जाएगी, हीट एनर्जी, हीट एनर्जी जाएगी तो मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, बहुत तेज़ी से मूव करने लगेंगे, ये तेज़ी से मूव करने लगेंगे, तेज़ी से मूव करेंगे प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो टेंडेंसी होगी भैया कि पिस्टन पे दबाव डालो, पिस्टन पे दबाव तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन पिस्टन पे दबाव बढ़ेगा लेकिन इसको फिक्स कर दिए हैं तो ये ऊपर नीचे होगा नहीं। तो इस समय इस कंडीशन में इस गैस के तापमान को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा स्थिर आयतन पर क्या है, स्थिर आयतन पर इसके तापमान को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को ही इस गैस के लिए स्थिर आयतन पर क्या बोलेंगे, विशिष्ट ऊष्मा। ठीक है, चलो अब एक चीज़ और समझते हैं, दोनों कंडीशन को स्टडी करते हैं भैया कि स्थिर दाब पे जो विशिष्ट ऊष्मा थी और स्थिर आयतन पे विशिष्ट ऊष्मा थी, तो उसके बीच में रिलेशन क्या है, कौन बड़ा कौन ज़्यादा, या कितना बड़ा कितना ज़्यादा, ये सब चीज़ों को देखते हैं। तो देखो, देखो स्थिर दाब पर गैस को दी गई ऊष्मा, जब दाब स्थिर है हमारे पास, मतलब इसमें देखो इस कंडीशन में दाब स्थिर था ना, इस कंडीशन में दाब क्या था, स्थिर था ना इस कंडीशन में। तो जब दाब स्थिर था तो स्थिर दाब पे क्या हो रहा था, स्थिर दाब पे हम लोग जब इसको हीट दे रहे थे बेटा, जब इसको हीट दे रहे थे तो हीट किस किस काम में आ रहा था, ये हीट इसका टेम्परेचर बढ़ा रहा था गैस का, भैया ये तो बढ़ाना ही टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस, साथ में साथ ये हीट जो दे रहे हैं उसकी वजह से इसका दाब बढ़ रहा है और पिस्टन को ऊपर भी तो ये ले जा रहा था, पिस्टन को ऊपर भी तो ले जा रहा था। तो दो चीज़ें हो रही थी, जो हमारे द्वारा दिया गया हीट है, जो ऊष्मा है, उससे दाब के विरुद्ध दाब का पोजीशन में वर्क भी किया जा रहा था, ऊपर पिस्टन को ले जाया जा रहा था, ठीक है, और ताप में एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि भी की जा रही थी। अब स्थिर आयतन पे क्या हो रहा है, स्थिर आयतन पे देखोगे बेटा तो इसका आयतन स्थिर है, तो पिस्टन का कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, और इसमें क्या होगा, एक डिग्री सेल्सियस इसका तापमान में वृद्धि है। तो स्थिर आयतन पर जो ऊष्मा दे रहे हैं हम, उस ऊष्मा को दो तरीके से यूज कर रहे हैं, उस गैस के मॉलिक्यूल का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, और क्या कोई कार्य हो रहा है, नहीं, इस कंडीशन में कोई कार्य नहीं हो रहा है, क्योंकि कोई मूवमेंट नहीं है तो कोई कार्य नहीं। कार्य के लिए मूवमेंट होना जरूरी है, क्योंकि आयतन फिक्स है, इसमें कोई कार्य नहीं हो रहा है, बस जो दी गई ऊष्मा है वो एक चीज़ में काम आ रही है, तो गैस का जो तापमान है उसका तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में, ठीक है। तो इस, अब देखो, तो हमने देखा कि स्थिर दाब पर गैस को दी गई ऊष्मा दाब के विरुद्ध कार्य करने में यूज हो रही है स्थिर दाब पे, और प्लस तापमान को बढ़ाने में, ठीक है। और दूसरे कंडीशन में स्थिर आयतन पे क्या हो रहा है, आयतन जब स्थिर कर दिया भैया तो दाब के विरुद्ध कोई कार्य होगा ही नहीं ना, कहाँ कार्य होगा, आयतन फिक्स है, तापमान बढ़ाओगे फिर भी मूवमेंट नहीं होगा, तो जो दाब के विरुद्ध कार्य है वो जीरो है, केवल जो स्थिर आयतन पर गैस को दी गई ऊष्मा है वो यूज हो रही है उस गैस का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में, ठीक। तो खुद ही अब यहाँ से देख लो कि देखो दोनों में ताप में वृद्धि एक डिग्री सेल्सियस कर रहे हैं सेम गैस के लिए, तो भाई सेम गैस है और सेम गैस का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है तो उसके लिए अगर ऊष्मा चाहिए तो वो तो भैया फिक्स चाहिए, लेकिन देखो किसमें ज़्यादा है, स्थिर दाब पे एक अमाउंट ज़्यादा आ जा रहा है, ठीक है, दाब के विरुद्ध उसको कार्य भी करना पड़ रहा है, तो कहने का मतलब स्थिर दाब पे ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी हमें एक डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने के लिए, क्योंकि एनर्जी जब गैस को हम देंगे तो वो एनर्जी दाब के विरुद्ध भी काम करेगा और साथ साथ उसका तापमान भी बढ़ाएगा, तो वो क्या होगा, वो अमाउंट ज़्यादा होगा। लेकिन स्थिर आयतन पे जब बात करते हैं बेटा, जब स्थिर आयतन पे बात कर रहे हैं तो स्थिर आयतन पे हमें कोई वर्क नहीं करना है, केवल तापमान में वृद्धि करना है, तो बस वो देना है तापमान में वृद्धि करने के लिए, तो वो चीज़ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो कहने का मतलब स्थिर दाब पे जो गैस की विशिष्ट ऊष्मा होती है वो ज़्यादा होती है स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा के, ठीक है। I think ये टॉपिक आज आपको समझ में आया होगा।
बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये कॉन्सेप्ट बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूज़न रहता है या कुछ समझ में नहीं आता है उसको कमेंट करके पूछने की कोशिश करेंगे, आपका जो डाउट है उसको क्लियर किया जाएगा। ठीक है बेटा, तो आज के लिए बस इतना ही। बस मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि घर पे हो, टाइम को यूटिलाइज़ करो, जो भी गवर्नमेंट ने गाइडलाइन जारी की है उसको फॉलो करो, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन रखो। कोरोना से लड़ने में हम लोगों की जो है आपसी सहयोग जो है बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपस में नहीं सहयोग करेंगे तो कोरोना बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और बढ़ता ही जाएगा। घर पे हो, टाइम है, टाइम यूटिलाइज़ करो, मम्मी पापा का कहना मानो, अच्छे से रहो, ठीक है। और आपके जो दोस्त हैं उनका हेल्प कर सको तो उनका हेल्प भी करना, पढ़ा सकते हो पढ़ाओ, पढ़ के पढ़ाओ, उनका भी हेल्प होगा, आपका भी हेल्प होगा, रिवाइज भी होगा। और दूसरी बात, एक और बात कहना चाहूँगा, कर भला तो हो भला। तो हमेशा याद रखना कि अगर किसी के लिए अच्छा सोच रहे हो तो ऑटोमेटिकली आपके लिए अच्छा होने लगता है, भले ही आपको ऐसा फील ना हो रहा हो कि हो रहा है, लेकिन होने लगता है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान देना, अपने आसपास के लोगों को देखो, जानवरों को देखो, अगर भूखे हैं उनको खाना खिलाओ, एक दो रोटी दे दो, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा तकलीफ में है। हम लोग तो मान लो ठीक है, फिर भी चल जा रहा है कैसे भी करके दो रोटी, लेकिन वो लोग बेचारे घूमते रहते हैं जानवर, उनको कुछ नहीं मिल पाता। उनके बारे में भी सोचो, कहीं ना कहीं से आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे।